हाई गाईज वेलकम बैक तो आज मेरा डे 5 डे 6 चल रहा है कॉरंटेन का खेर अब तो यार मैंने कॉंट करना भी छोड़ दिया है तो कॉंटेने बैठे बैठे बनत इतना बहुत हो जाता ना तो मैंने आज काफी सोचा काफी सोचा कि कुछ करता हूं कुछ नया करता हूं फिर लास्ट ने मैंने फोटोग्राफी करना स्टार्ट कर दिया तो सबसे पहले को फोटोग्राफी आइडिया है वह है डाल के ऊपर मैंने चेक किया मेरे पास पता ने कितने टाइप की डाले में पड़ी हैं कब से पड़ी है मुझे कोई आइडिया ने था बस पड़ी है मैंने आज देखा ते पहले आपको चाहिए एक क्लीन वाइट पे हो उसके लिए और साथ में मैंने यह रखा है चना दाल मसूल की डाल और हिचावर रखे हैं मैं थोड़े से इसको डेकोरेट करना है डेकोरेट आप कैसे भी कर सकते हो इस टाइमें आप को चाहिए पैसे कर सकते हो अब मेरा हाट इतना अच्छा नहीं है बाट टीक है काम च अब यह फिट नहीं नीचे हो रहा है तो कुछ युगाट ट्राई करेंगे कि इसके अगे है अब कि तो अब मैं दाल से हो गया बहुत जता ही बोर तो अब मिलको दिखा गरम मसाला का पैकेट खड़ा गरम मसाला जो होता है यह वाला यह पैकेट दिखा मुझे अब मैंने सोचा कि इसकी फोटो लेंगे हम तो इसका सेटप एकदम सेम है आपको चेक वाइट पेपर यह खड़ा करक माल है ना थोड़ा स्टाइल में इसको अउड़ा सकते हैं अब भी हम बनाएं के जीडा रास चलो वो तो बनाना नहीं लाता बट हम लोग जीरा राइस की फोटो लेना सिखा है इंगे आपको अभी तो इसके सबसे बहले आपको चाहिए थोड़ा से चावल आपको आपको थोड़ा सा जीरा एक चमन जीरा इसके बाद ये थोड़ा विजाइनिंग के लिए एक इलाइची, एक क्लोव और ये चोपी बोलते हैं इसको तो बहुत जदा क्राना का काम करने के बाद अब मेरे नजर पड़ी रूम में पड़ एक आइस्ट कॉफी के एक कैन पे तो पहले हमने सोचा कि इसके थोड़ा सा बूंधा बांदी करके हम इसको गिला करेंगे, ड्रॉप्स टॉप्स करेंगे तो अब अपने लैपटॉप में कुछ भी रेंबो कोलर वाल पड़ पर लगा सकते हैं उसके बाद हम मैक्रो लेंग्स यूज करेंगे इस फोटोग्राफी में भी क्योंकि यह एकदम क्लोजब फोटोग्राफी है तो फिफत एयडिया और लास्ट एयडिया है इस वीडियो का वह meant that you can photo pop पोटोग्र्फिि और लगाद के हो,有ी जती हैँ कि इसको जाने कि जलाका रोग हो कि काफि़ डीफेरेंट डीकिनि डिफेरेंट शेप में आती है बनाये है मैं स्टिक और एक ट्राइंग की हल्प से उसके बाद मैंने इन दोनों को फैविक जिबता है हुआ है और ब्लू पेपर क्लिप से बेड़ांट अच्छी से सेट करके आप इसके फोटो की ले सकते हैं आया तो बस यह वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वीडियो थोड़ा सा भी इन्परमेटिव लगा हो तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर कर देना और अगर आप भी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर देना तो अगर आपका भी quarantine period चल रहा है यहां आप थे quarantine period में तो आप उसके अपने experience में शेयर कर सकते में comment section में और मुझे बताने कि आपने क्या किया था टाइम प्लास करने के लिए उस टाइम चलो बाई कर दो